हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे आईसीसी ओडीआई world cup 2023 का, जो मैच नंबर 6 खेला जाएगा यहाँ पे न्यूजीलैंड वर्सेस नीदरलैंड की टीम के बीच में। डिटेल में इस मैच को कवर करेंगे, वीडियो कंप्लीट देखना, सभी प्लेयर के पूरे स्टैट्स देखेंगे, चाहे वो रिसेंट फॉर्म की बात हो या फिर एटीट्यूड स्टैट्स की ही बात क्यों ना हो। कौन से ग्यारह प्लेयर अपनी टीम में पिक करोगे, किसको कैप्टनसी पे रखोगे, किसको वाइस कैप्टनसी पे रखोगे और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी कब और किस सिचुएशन में कौन से प्लेयर को रखनी है, आपको ये चीज भी समझाऊंगा, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट देखना, कोई भी स्टैट्स कोई भी इंफॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। एक चीज आपके सामने यहाँ पे बिल्कुल क्लियर होगी कि भाई देखो न्यूजीलैंड की जो वो टीम रहेगी ना, वो नीदरलैंड की टीम के सामने तो भाई फेवरेट जरूर रहेगी, यानी कि इस मैच में जो मैच को विन करने के चांसेस है वो कहीं ना कहीं न्यूजीलैंड की टीम के थोड़े से ज्यादा बनने वाले हैं। लेकिन कौन सी सिचुएशन में कौन से प्लेयर्स को ट्राई करना है आपके लिए ये चीज जो रहेगी वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस मैच में। तो अगर आपने वो चीज समझ ली तो ही आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम बना के भाई एक तरफा विन करके जा सकते हो। तो सारी चीजें आपको समझाऊंगा, विद स्टैट्स बताऊंगा किस हिसाब से आप लोग टीम सिलेक्शन करोगे, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट देखना, बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करना है। सबसे पहले वेन्यू की बात करें, राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले चैनल पर नए होती है और सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी भाई। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े भाई बहुत कुछ मिस करोगे। ये Telegram Channel है, इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में एक पिन कमेंट है, वहां पे लिंक है, सिंपली उस लिंक पे क्लिक करना और Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे तो उसके बाद फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंजेस वगैरह करेंगे, आपको सारी अपडेट इसी Telegram Channel पर मिल जाएगी, ठीक है। तो टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा भाई। तो लिंक आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन प्लस आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिलेगा, सिंपली वहां से टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब देखो मैच की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट होगी, कोई भी स्टेट्स मिस मत करना, ठीक है। वेन्यू की बात करें, सबसे पहले राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। इस वेन्यू की बात करें तो अब तक दस इस वेन्यू पे ओडीआई यानी कि वनडे इंटरनेशनल मुकाबले खेले जा चुके, जहां पे छह फर्स्ट बैटिंग ने, चार यहां पे सेकंड बैटिंग ने विन करे। अब देखो दो मैच के डिफरेंस के बेस पे ना हम लोग ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि भाई फर्स्ट बैटिंग को ज्यादा हेल्प रहेगी या फिर सेकंड बैटिंग को। जो टीम बढ़िया खेलेगी वो मैच को विन करेगी। बाकी एक चीज आपको यहाँ पे मैं और क्लियर कर दूं, ये जो वेन्यू रहेगा इसके ऊपर ना आपको बड़े रन जरूर देखने को मिल सकते हैं, स्पेशली जब न्यूजीलैंड की टीम पहले बल्लेबाजी करने आएगी। अगर न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी करने आ रही है, कम से कम दो सौ अस्सी प्लस या फिर भैया तीन सौ प्लस का स्कोर आप लोग इस मैच में जरूर मान के चलना। पाकिस्तान की टीम ने जिस प्रकार की बल्लेबाजी नीदरलैंड के सामने करी थी ना, उससे कहीं ज्यादा उच्च लेवल की जो बल्लेबाजी आपको न्यूजीलैंड की टीम की साइड से देखने को मिलेगी, ठीक है। तो अगर न्यूजीलैंड इस मैच में पहले बल्लेबाजी करना है कि कम से कम तीन सौ प्लस या फिर तीन सौ के आसपास का स्कोर आप लोग जरूर मान के चलना। लेकिन अगर नीदरलैंड पहले बल्लेबाजी करने आएगी तो देखो खूब अगर बढ़िया क्रिकेट यहाँ पे नीदरलैंड खेलती है तो दो सौ पचास से दो सौ साठ के अप्रोक्सीमेट स्कोर की उम्मीद करके चलूंगा, ठीक है। ज्यादा ही बढ़िया अगर क्रिकेट खेलेगी। बाकी अगर स्टार्टिंग में विकेट चले गए ना नीदरलैंड के, हो सकता है इनको दो सौ बीस करने भी मुश्किल हो जाए। तो ये चीजें ध्यान में रखोगे। एवरेज जो स्कोर है लगभग दो सौ चालीस या दो सौ बयालीस के आसपास है। स्कोरिंग पैटर्न के अंदर आएंगे दो सौ से दो सौ उनचास के बीच में तीन बार, लेकिन तीन सौ प्लस का स्कोर पांच बार बन चुका है। इससे आप लोग ये समझ पाओगे ना अब कि भाई यहाँ पे जो विकेट रहेगा वो कहीं ना कहीं बल्लेबाजों को थोड़ा सा ज्यादा हेल्प करेगा। और इस वेन्यू पे जो पिछले दो यहाँ पे यानी कि वार्म अप मैचेस खेले गए थे ना वर्ल्ड कप के, दोनों मैचेस में ऑलमोस्ट यहाँ पे साढ़े तीन सौ के आसपास रन बने थे। तो कंडीशंस यहाँ के बल्लेबाजों को फुल्ली फेवर करने वाली है। आगे बढ़ते हैं रिसेंट मैचेस की बात करें, इससे आपको थोड़ा सा विकेट के बारे में और चीजें क्लियर होंगी।
लास्ट मैच हुआ था इस वेन्यू पे पाकिस्तान और नीदरलैंड्स का, जो कि मैच नंबर दो था इसी वर्ल्ड कप 2023 का। पाकिस्तान की टीम ने दो सौ छियासी करे थे, नीदरलैंड यहाँ पे 205 ही कर पाई थी। देखो पाकिस्तान की जो टीम थी इनके स्टार्टिंग में दो से जो तीन विकेट थे ना वो थोड़ा सा जल्दी गिरे थे, ठीक है, उस वजह से फिर भी जहाँ पे जो पाकिस्तान की टीम थी दो सौ छियासी करके गई, क्योंकि यहाँ पे मोहम्मद रिजवान और सऊद शकील के बल्ले से बढ़िया रन हमें देखने को मिले थे। बाकी न्यूजीलैंड की टीम लास्ट मैच में किस प्रकार की बैटिंग करके आई है भाई, इंग्लैंड की टीम के सामने दो शतक आए थे डेवन कॉनवे प्लस रचिन रविंद्रा के बल्ले से, ठीक है। तो न्यूजीलैंड की बल्लेबाजी पाकिस्तान के कंपेयर में ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो मैं यहाँ पे अगर न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी करने आ रही है तो तीन सौ के आसपास या फिर तीन सौ प्लस का स्कोर आप लोग जरूर से मान के चलना, ठीक है। सेकंड मैच के अंदर आओगे, ऑस्ट्रेलिया ने तीन सौ इक्यावन करे थे, पाकिस्तान ने तीन सौ सैंतीस करे। अब ये देखो वार्म अप मैच है इसी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का, दोनों पारियों में साढ़े तीन सौ के आसपास रन बने हैं। टोटल कंडीशन जो थी वो बल्लेबाजों के फेवर में गई थी, ये चीज आप लोग देख पाओगे। लेकिन यहाँ पे अगर नीदरलैंड पहले बल्लेबाजी करने आएगी ना तो हो सकता है फिर आपको उतना बड़ा स्कोर ना दिखे और विकेट फिर आपको ज्यादा गिरते हुए भी दिख सकते हैं, ठीक है। बस ये एक चीज आपको इस मैच में स्पेशली ध्यान में रखनी है। मैच नंबर तीन पे आओगे, पाकिस्तान ने तीन सौ पैंतालीस, न्यूजीलैंड ने इसी वेन्यू पे तीन सौ छियालीस बना के चेज किया था पांच विकेट पे। अब एक चीज और समझो, यहाँ पे पाकिस्तान के कंपेयर में अगर नीदरलैंड की गेंदबाजी देखोगे तो भाई कुछ भी आपको नहीं दिखेगी, यानी कि पाकिस्तान की जो गेंदबाजी है वो भाई देखो नीदरलैंड की टीम से तो कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान के सामने भी इजी चेज कर दिया था न्यूजीलैंड की टीम ने तीन सौ छियालीस रन बना के टारगेट को, ठीक है। तो यहां से अब समझो कि नीदरलैंड की टीम के सामने वो किस प्रकार की बल्लेबाजी करके जा सकते हैं। तो अब इन मैचेस को देख के आप लोगों के सामने एक चीज क्लियर है कि यहाँ पर रन आपको बड़े देखने को मिलेंगे, स्पेशली जब न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी करेगी, नीदरलैंड पहले बल्लेबाजी करेगी, शायद उतना बड़ा स्कोर नहीं जाएगा। तो ये चीज आपको इस मैच में ध्यान रखनी है बस जब भी आप लोग अपना टीम सिलेक्शन करोगे। आगे चलते दोस्तों हेड टू हेड मैचेस की बात करें, चार मुकाबले हुए दोनों टीम्स के बीच, चारों ही यहाँ पे न्यूजीलैंड ने विन करे हैं। नीदरलैंड एक सिंगल मुकाबला विन नहीं कर पाई। अब एक चीज और आपके सामने क्लियर है ना कि न्यूजीलैंड तो फेवरेट रहेगी, तो आप लोग इनके ही फेवर में टीम बनाओगे, बट यहाँ पे नीदरलैंड की साइड से कुछ एक प्लेयर रहेंगे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक जरूर बनेंगे, उनके बारे में आगे मैं आपको वीडियो में सारी चीजें बताऊंगा। तो यहाँ से बात करते हैं एक बार दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन के बारे में, लेकिन सबसे पहले न्यूजीलैंड के साथ में स्टार्ट करते हैं। डेवन कॉनवे ओपनिंग करेंगे। इधर देखोगे देखो रिसेंट फॉर्म आपको दिखेगी सभी प्लेयर की, ठीक है, कम से कम पांच से छह मैचेस की। बीच में आपको हेड टू हेड स्टैट्स दिखेंगे, यानी कि जब वो दोनों टीमें एक दूसरे के सामने खेली तो किस प्लेयर ने कैसी परफॉर्मेंस करी है। और सबसे एंड में आपको दिखेगी वर्ल्ड कप 2023, यानी कि इस वर्ल्ड कप के अंदर कौन से प्लेयर ने कितने रन करे हैं किस मैच में, वो चीज आपको दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले मैं बात करूंगा भाई यहाँ से वर्ल्ड कप 2023, यानी कि इस सीजन एक ही मैच में एक सौ बावन रन की नोट आउट पारी आई थी डेवन कॉनवे के बल्ले से, ठीक है। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे लास्ट मैच एक सौ बावन, अठहत्तर रन की पारी प्लस एक सौ ग्यारह रन नोट आउट। और नीदरलैंड जैसी टीम के सामने तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट जरूर बनेगा। दूसरी चीज भाई कंडीशंस बल्लेबाजों को फेवर कर रही है, तो यहाँ से डेवन कॉनवे की इंपॉर्टेंस जरूर रहेगी, सो आप लोग अपनी टीम में जरूर से पिक करोगे। विलियंग आपके लिए इस मैच में डिफरेंशियल पिक बन सकता है, इसके ऊपर स्टार मार लो, क्योंकि लास्ट मैच में बंदा नहीं चला था, देख पाओगे जीरो रन करे थे, ठीक है, यानी कि खाता भी नहीं खोल पाए, जीरो रन तो क्या ही करेगा भाई, जीरो रन तो कुछ होते भी नहीं, तो मतलब खाता नहीं खोल पाए। लेकिन इस मैच में डिफरेंशियल पिक में स्टार मार लेना, जेन्युइनली बता रहा हूं, क्योंकि देखो तीन मैच में दो रन है, 112 का एवरेज है नीदरलैंड की टीम के सामने। सिलेक्शन इस बंदे का काफी कम है, तो सिलेक्शन बेस मत जाना, अपनी टीम में डिफरेंशियल पिक में ट्राई कर सकते हो। इस मैच में कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत बढ़िया काम करके जा सकता है, ठीक है। सत्तर रन की एक पारी अट्ठावन रन करें। रिसेंट फॉर्म में दो ही मैच आपको बढ़िया दिखेंगे, लेकिन शायद ये वो मैच हो सकता है जहां पे इनके बल्ले से एक बड़ी पारी आ जाए और शायद आपको ये एक तरफा विन भी करवा दे, ठीक है। रचिन रविंद्रा तो बिल्कुल कॉमन पिक है, स्टार मार लो, आपकी टीम में होना ही चाहिए। पूरे दस ओवर गेंदबाजी मिलेगी, प्लस ऊपर आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच 123 रन करे प्लस एक विकेट लिया। हेड टू हेड में कोई स्टैट्स नहीं है। रिसेंट फॉर्म देखोगे लास्ट मैच की पारी आपने देख ली, सत्तानवे प्लस एक विकेट और एक विकेट, पूरे दस ओवर मिलेंगे, प्लस यहाँ पे आपको वन डाउन बल्लेबाजी मिलेगी। तो भाई साहब एक बार फिर से इनके बल्ले से रन निकलने की उम्मीद रहेगी। उसके बाद में डेरेल मिचेल, लास्ट मैच बल्लेबाजी का मौका नहीं मिला। अगर इस मैच में बाई चांस अगर दो विकेट जल्दी गिर भी जाते हैं न्यूजीलैंड के, तो डेरेल मिचेल वन डाउन आपके लिए बहुत बढ़िया काम करके जा सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन कम दिखेगा because last match में बैटिंग नहीं आई। इस मैच में बाई चांस अगर दो विकेट गिरते हैं तो भाई डेरेल मिचेल आपके लिए बहुत बढ़िया पिक है, स्पेशली कब जब न्यूजीलैंड की टीम पहले बल्लेबाजी करने आ रही है, क्योंकि हो सकता है अगर नीदरलैंड्स की टीम ने पहले बल्लेबाजी करी दो सौ ही रन बनाए तो शायद डेरेल मिचेल की भाई एक बार फिर से बल्लेबाजी ना आए। लेकिन अगर न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी करने आ रही है फिर आपके लिए डेरेल मिचेल बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक रहेंगे इस मैच के, जरूर ट्राई करना। सिलेक्शन हो सकता है आपको थोड़ा सा कम जरूर इनका देखने को मिल जाएगा। इनके अगर मैं स्टैट्स की बात करूंगा तो लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई, वेन्यू हेड टू हेड के अंदर कोई स्टैट्स नहीं है। रिसेंट फॉर्म देखोगे पच्चीस प्लस जीरो, उनसठ प्लस जीरो, चार प्लस दो विकेट और सत्रह प्लस कोई विकेट नहीं। लास्ट मैच में गेंदबाजी नहीं करी थी, बस वो ध्यान रखना, ठीक है। ग्लेन फिलिप्स ने लास्ट मैच में दो विकेट लिए, बल्लेबाजी आई नहीं थी। हेड टू हेड में कोई भी स्टैट्स इनके आपको नहीं दिखेंगे। दो विकेट लास्ट मैच में, तैंतालीस प्लस जीरो विकेट, तीन प्लस जीरो, पच्चीस प्लस जीरो, बहत्तर प्लस एक विकेट, ठीक है। तो ये इनके रिसेंट फॉर्म रहेगी। टॉम लेथम की बात करें, बावन रन की एक पारी पिछले पांच मैच में, एक ही मैच में ठीक ठाक रन है, बाकी लास्ट मैच में इनकी बल्लेबाजी नहीं आई थी। हेड टू हेड में तीन मैच में एक सौ इकहत्तर रन से एक सौ इकहत्तर का इनका एवरेज है, तो हेड टू हेड में काफी बढ़िया इनके आंकड़े आपको दिखेंगे। उसके बाद में मार्क चैपमैन रहेंगे, बल्लेबाजी आने के इस मैच में भी मैं कहीं ना कहीं चांसेस थोड़े से कम समझ के चलूंगा। बीस रन की पारी, पैंसठ रन करे, तैंतालीस छियालीस तेरह, ठीक ठाक परफॉर्मेंस और ये प्लेयर काफी बढ़िया है, ठीक है। हेड टू हेड और यहाँ पे भैया इस वर्ल्ड कप की बात करें तो इनकी बल्लेबाजी अब तक नहीं आई है। अब यहाँ से देखो कुछ एक कॉमन पिक्स आपको मिलेगी। सबसे पहले डेवोन कॉनवे प्लस यहाँ से भैया आपके लिए रचिन रविंद्रा, दो प्लेयर बिल्कुल कॉमन पिक है। According to selection Glenn Phillips आपके लिए सेफ ऑप्शन है, और स्पेशली जब न्यूजीलैंड पहले बल्लेबाजी करने की, ठीक है। तो ये तीन प्लेयर आप लोग बिल्कुल सेफ मान के चलो। अगर आपको डिफरेंशियल पिक में किसी को ट्राई करना है तो will young मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक रहेंगे इस मैच की। अपनी टीम में जरूर थोड़ा सा रिस्क उठा के ट्राई कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां से बात करते हैं एक बार इनके बॉलिंग सेक्शन पे। जेम्स नीशम ने लास्ट मैच में सात ओवर गेंदबाजी करवाई थी, बट विकेट इनको नहीं मिला। अगर इस मैच में न्यूजीलैंड पहले गेंदबाजी करने आ रही है तो ये इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, क्योंकि अगर छह सात ओवर गेंदबाजी करेंगे तो विकेट मिलने के चांसेस बनेंगे, ठीक है। लास्ट मैच विकेटलेस थे, हेड टू हेड में कोई स्टेट्स नहीं है। रिसेंट फॉर्म देखोगे ठीक ठाक है, उतनी ज्यादा बढ़िया नहीं है। मिचेल सेंटनर की बात करें, लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे। रिसेंट फॉर्म देखोगे इधर दो विकेट मेंशन कर लेना, शायद गलती से रह गई भाई। सोलह प्लस एक विकेट है, एक प्लस दो विकेट।
और चार रन प्लस एक विकेट, यहाँ पे नौ run plus zero wicket. Trent Boult की बात करें, लास्ट मैच में एक विकेट लिया था और ये रिसेंट फॉर्म इधर आप लोग इंक्लूड कर लोगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दो विकेट, दो विकेट, पांच विकेट और तीन विकेट। मैट हेनरी मेरा फेवरेट गेंदबाज रहेगा, तीन विकेट लास्ट मैच में लिए थे, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट। रिसेंट फॉर्म काफी बढ़िया है। हेड टू हेड के अंदर दो मैच में पांच विकेट है, जबकि लास्ट मैच में ये तीन विकेट ऑलरेडी लेके आए हैं, ठीक है। अब एक चीज समझो यहाँ पे देखो, केन विलियमसन अनअवेलेबल रहेंगे, शायद आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। इस ओडी अगर खेलते हैं तो इनके स्टैट्स आप लोग देख पाओगे, इनके recent form plus head to head के अंदर तीन मैच में तीन विकेट है। बाकी लास्ट मैच के अकॉर्डिंग टीम के हिसाब से बात करी जाएगी तो यहाँ से देखो ट्रेंट बोल्ट रहेंगे, मैट हेनरी रहेंगे, यहाँ से मिचेल सैंटनर, ये तीनों प्लेयर आप लोग अपनी टीम में जरूर से पिक कर लेना, ठीक है। तीन प्लेयर आपको यहाँ से मिलेंगे, तीन बिल्कुल कॉमन पिक्स पीछे आपको बता दी बैटिंग सेक्शन से छह प्लेयर आपके बनेंगे। विलियम के साथ में यूनिक खेल सकते हो तो फिर आपको सात प्लेयर की टीम यहाँ से मिल जाएगी न्यूजीलैंड की साइड से, ठीक है। तो ये सात प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे जो मैंने आपको बताया है। एक बार आगे बढ़ते हैं, यहाँ से बात करते हैं भाई नीदरलैंड्स की टीम के बारे में। सबसे पहले विक्रमजीत सिंह ने, जिन्होंने लास्ट मैच में बावन रन की पारी खेली थी, ठीक है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तेरह प्लस दो है, चालीस प्लस जीरो, तीन मैच में पिचहत्तर रन से पच्चीस का एवरेज है। बट यहाँ पे देखो स्टार्टिंग में विकेट जा सकते हैं भाई किसके सामने, मेनली ट्रेंट बोल्ट के सामने, वहां पे थोड़ा सा संभल के बल्लेबाजी करे और दूसरा जो गेंदबाज रहेगा वो रहेगा मैट हेनरी, ठीक है। तो विक्रमजीत सिंह और मैक्स ओडाउड, इन दोनों के लिए एक बार प्रॉब्लम थोड़ी सी स्टार्टिंग के अंदर फिर से खड़ी होने वाली है कि भाई ये ट्रेंट बोल्ट या फिर मैट हेनरी के सामने किस प्रकार की बल्लेबाजी कर पाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग इनके विकेट जाने के चांसेस थोड़ा सा ज्यादा बन सकते हैं। मैक्स ओडाउड तो लास्ट मैच में वैसे भी पांच ही रन कर पाए थे, रिसेंट फॉर्म में भी आपको कुछ खास नहीं दिखेगा, तीन मैच में बीस रन से छह का एवरेज है हेड टू हेड में, तो उतने कुछ क्लासी प्लेयर मुझे नहीं दिख रहे। कोलिन एक्रेमन लास्ट मैच में भी डिफरेंशियल बताया था, एक बार फिर से ट्राई करोगे और इस मैच में तो नॉर्मली आपको सिलेक्शन भी काफी ज्यादा दिखेगा, क्योंकि लास्ट मैच में सत्रह रन भी करे थे प्लस दो विकेट भी लिए थे, हेड टू हेड में कोई आंकड़े नहीं है। रिसेंट फॉर्म सत्रह प्लस दो विकेट, इकतीस रन की नोट आउट पारी, छह प्लस एक विकेट, एक प्लस जीरो, तिरानवे प्लस दो wicket. Best lead Colin Ackermann, दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्टार मार लो, ये दोनों प्लेयर नीदरलैंड की साइड से आपकी टीम में जरूर होने चाहिए। बेस्ट लीड लास्ट मैच में सड़सठ प्लस चार विकेट, हेड टू हेड के अंदर तीन मैच में पैंसठ रन से इक्कीस का एवरेज है, विकेट कोई भी नहीं है। जबकि अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें सड़सठ प्लस चार विकेट है, जीरो प्लस दो विकेट, अट्ठारह प्लस जीरो, एक सौ तेईस प्लस पांच विकेट। दुनिया दौड़ेगी बेस्ट डी लेडो को इस मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करने के पीछे। बट आपको एक चीज और समझाऊं, यहां से आपको क्या चीज समझनी है। देखो अगर नीदरलैंड की टीम मान लीजिए पहले गेंदबाजी करने आ रही है, क्या करने आ रही है भाई, पहले गेंदबाजी यानी कि फर्स्ट अगर बॉलिंग करती है ना, तब आप लोग बेस्ट डी लेडो को एक बार फिर से अपनी टीम में कैप्टनसी या फिर वाइस कैप्टनसी पे ले सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर नीदरलैंड आ रही है इस मैच में पहले बल्लेबाजी करने, तब आप लोग इनको सिर्फ एज ए नॉर्मल पिक अपनी टीम में रखना, फिर आप लोग इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बिल्कुल भी नहीं करोगे, ये ध्यान में रखना। बस ये टिप आपको आज के मैच में ध्यान रखनी है। बट वो चीज अपने सामने टॉस के बाद के लिए हो पाएगी कि भाई कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी या फिर गेंदबाजी करेगी, ठीक है। तो कोलिन एक्रेमन प्लस यहाँ पे बेस्ट डिलीट दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगी। उसके बाद में निदामानुरु रिसेंट फॉर्म देखोगे उतनी बढ़िया नहीं है, पिछले पांच मैच में तो मुश्किल से सत्रह रन है, बाकी एक मैच में एक सौ ग्यारह रन की पारी थी और न्यूजीलैंड के सामने तो मैं इतनी बड़ी पारी की उम्मीद वैसे भी नहीं कर सकता। लास्ट मैच में पांच ही रन करे। स्कॉट एडवर्ड आपके लिए डिफरेंशियल हो सकते हैं, स्टार लगा लेना, ठीक है। अगर यूनिक खेल सकते हो तो आप लोग यहाँ पे स्कॉट एडवर्ड के साथ में जा सकते हो। रिसेंट फॉर्म में एक ही मैच में सड़सठ की पारी है, लास्ट मैच खाता नहीं खोल पाए थे, हेड टू हेड में तीन मैच में केवल सोलह रन से, उतने बढ़िया आंकड़े नहीं है। लोगन वैन बीक इंपॉर्टेंट रहेगा because ये आपको बॉलिंग बैकअप के साथ साथ ना भाई बैटिंग में भी बैकअप देगा, ठीक है, तो उस वजह से इनकी इंपॉर्टेंस रहेगी, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। अट्ठाईस प्लस एक विकेट, नौ प्लस दो विकेट, दो प्लस दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, बढ़िया फॉर्म दिखेगी। तीन मैच में तिरपन रन से सात विकेट है, हेड टू हेड में भी आंकड़े काफी बढ़िया, लास्ट मैच में भी अट्ठाईस रन की नोट आउट पारी प्लस एक विकेट आया था, ठीक है। तो अब यहाँ से तीन प्लेयर आपको बिल्कुल कॉमन मिलेंगे, कोलिन एक्रेमन, बेस्ट डी लीडे दूसरे प्लेयर रहेंगे, यहाँ से लोगन वैन बीक तीसरे प्लेयर रहेंगे। ये तीन प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगी, ध्यान रखना नीदरलैंड की साइड से ये तीनों प्लेयर आपकी टीम में जरूर होनी चाहिए। बाकी बेस्ट लीडे, बेस्ट डी लीडे के बारे में जो आप, मैंने आपको टिप दी है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी वाली, वो आप लोग स्पेशली ध्यान में रख के चलना, ठीक है। इनके बॉलिंग सेक्शन में आएंगे, जुल्फिकार रहेंगे सबसे पहले। रिसेंट फॉर्म में उतना कुछ खास तो है नहीं, लास्ट मैच में दस रन प्लस जीरो विकेट था, हेड टू हेड में कोई स्टैट्स नहीं है, दो विकेट दो विकेट दो विकेट। उसके बाद में रियोल फेंडर मराउ, लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं था, हेड टू हेड एक मैच में दो विकेट है। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, उतनी खराब नहीं कहूंगा, लेकिन सामने न्यूजीलैंड की क्वालिटी बल्लेबाजी भी रहेगी। पोल वैन मिग्रेन पहले गेंदबाजी करती है नीदरलैंड, सो फिर आप लोग अपनी टीम में जगह दे सकते हो, अदरवाइज आप लोग अपनी टीम से इग्नोर कर सकते हो। एक विकेट लास्ट मैच में था, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। आर्यन दत्त लास्ट मैच में एक विकेट था, हेड टू हेड में दो मैच में दो विकेट है। अब देखो पोल वैन मीगरन आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा यहाँ से भैया जब नीदरलैंड्स पहले गेंदबाजी करेगी, अदरवाइज आप लोग अपनी टीम से अवॉइड कर देना अगर नीदरलैंड यहाँ पे सेकंड गेंदबाजी करती है, ठीक है। तो तीन प्लेयर मैंने आपको मेनली बता दिया नीदरलैंड की साइड से, ये तीनों तो आप लोग अपनी टीम में जरूर से पिक कर लेना, Colin Ackermann, Bas de Leede plus यहाँ पे भैया लोगन वैन बीक, ठीक है। इनकी जगह आप लोग अदर किसी प्लेयर पर रिस्क लेना चाहो वो चॉइस आपकी अपनी रहेगी, बट ये तीन प्लेयर आपकी टीम में जरूर से होने चाहिए। बाकी आठ प्लेयर आप लोग यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम की साइड से भी पिक करके चल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सभी प्लेयर के बारे में अब आपको कोई भी कंफ्यूजन मेरे हिसाब से नहीं बचना चाहिए और इसी हिसाब से आप लोग टीम बनाओगे। नीदरलैंड पहले बल्लेबाजी करेगी, सो मान के चलो न्यूजीलैंड के जो गेंदबाज रहेंगे ना वो इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। फिर आप लोग गेंदबाजी सेक्शन से भी किसी को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अपनी टीम में जरूर करके चल सकते हो, ठीक है। तो अभी चलते हैं एक बार इस मैच के डेमो टीम देखते हैं दोस्तों, जो कि मैंने क्रिएट कर रखी है। तो यहां से आप लोग देख पाओगे मेरे जो ग्यारह प्लेयर की इस मैच के डेमो टीम है वो फिलहाल आप लोगों के सामने है। Devon Conway, Daryl Mitchell, Will Young, जिनके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ डिफरेंशियल पिक बहुत बढ़िया रहेंगे। सो मैं इस मैच में अपनी टीम में इनको जरूर ट्राई करने वाला हूँ। बेस्ट लीडर रहेंगे कोलिन एक्रेमन और लोगन वैन बीक। तीन प्लेयर मैंने आपको बताई नीदरलैंड की साइड से, तीनों प्लेयर मेरी टीम में आपको दिख जाएंगे। उसके बाद में गेंदबाजी इंपॉर्टेंट न्यूजीलैंड की रहेगी, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। So Mitchell Santner, Rachin Ravindra, James Neesham, Trent Boult और मैट हेनरी, ऑलरेडी मैंने सारी ऑप्शंस कवर कर रखी है। इस सोदी अगर यहाँ पे खेलेंगे तो मैं हो सकता है किसी एक प्लेयर को ड्रॉप करके फिर इस सोदी के साथ में अपनी टीम में जा सकता हूँ, वो चीज़ ध्यान में रखना। फिलहाल मेरी कैप्टनसी कॉनवे पे रहेगी, वाइस कैप्टनसी मेरी रविंद्रा पे रहेगी। आप लोग रिवर्स कर सकते हो, कैप्टनसी यहाँ पे रविंद्रा को कर सकते हो, वाइस कैप्टनसी डीवन कॉनवे को कर सकते हो। लेकिन अगर न्यूजीलैंड पहले गेंदबाजी भी करने आती है तो आप लोग ट्रेंट बोल्ट या फिर मैट हेनरी में से भी किसी एक को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। अगर नीदरलैंड पहले गेंदबाजी करती है बेस्ट लीडे पे भी आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर नीदरलैंड पहले बल्लेबाजी करेगी फिर आप लोग बेस्ट लीडे को सिर्फ एक नॉर्मल पिक के रूप में अपनी टीम में रखना, फिर आप लोग इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी नहीं करोगे। तो ये मेरी डेमो टीम रहेगी दोस्तों ग्यारह प्लेयर की, जो कि आप लोग देख सकते हो, ठीक है। अगर इस टीम में मान लीजिए मैं कोई भी चेंजेस करूंगा टॉस होने के बाद, तो वो अपडेट या फिर जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको टेलीग्राम पे अपडेट की जाएगी टॉस के बाद में। ये Telegram Channel है, इसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, सबसे ऊपर एक पिंड कमेंट है, वहां पे लिंक है, सिंपली उस लिंक पे क्लिक करना और भाई टेलीग्राम को ज्वाइन आप लोग जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियोस आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।